नमस्कार, मैं पूजा गौर और आप देख रहे हैं Newsroom Post देश में COVID-19 से संबंदित प्रतिबंद आज से समाप्त हो चुके हैं लेकिन face mask पहनना और social distancing के mark dent अब भी जारी रहेंगे कुछ राज्यों में face mask लगाना अनिभारे नहीं है तो चलिए जानते हैं मास्क पर प्रतिबंद हटाने को लेकर experts का क्या कहना है News Agency भाषा के मताब एक स्वास्त्रव हिशद्यों का मानना है कि इस प्रतिबंद को पूरी तरह हटाना अभी जल्दबाजी होगा उनका कहना है कि मास्क का प्रियोग करने से गरी मास्क नहीं लगाने पर 2,000 पे तक का जुर्रमाने का प्रवधान था प्रक्यात विशानू जीवानी टी जेकब जॉन ने कहा है कि क्यूए भारत में महाभारी समाप्त होचुकी है इसलिए सोर्स CVO2 के प्रसार को रोकने के लिए मास की अब और अवशक्ता नहीं है। उन्होंने कहा कि मास लगानी के अनिवारता को खत्म कर दिया जाना चाहिए और लोगों को साज में स्थानों पर स्वेच्छ से मास लगाने के लिए प्रसाइद किया जाना चाहिए ताकि टीबी, फ्लू, सास की बिमारी फैलाने वाले अन्य शूश मजीवों के प्रसार को रोका जा सके। भारतिय आयर विज्ञान अनुसंधान परिशत के विशानु विज्ञान उन्नत अनुसंसान केंद्र के पूव निदेशक जॉन ने PTI भाषा से कहा कि मास लगाने कि इस आदत से विमारी कम फैलेगी। वर्तमान में हम किड्नी प्रत्यारोपन के मरीजों को मास लगाते देखते हैं, बस, ट्रेन, विमार आदी में सभी को इस से लाब होगा। फरिदाबाद के 40's हॉस्पिटल में डॉक्टर रवी शेखर जहा ने कहा कि मास लगाने क्या निवारता जारी रखनी चाहिए और इस आदत को त्यागना उचित समय से पहले लिया गया फैसला होगा। जहा ने कहा कि घातक दूसरी लहर ने दुनिया भर में कई जिन्दगियां ले ली थी। ये ऐसा था जो विश्प ने पहले कभी नहीं देखा। लोग पहली लहर के बाद थोड़े लापरवा हो गए थे और संभवता इस के कारण मौते ज्यादा होई। डॉक्टर जहा ने कहा कि ये सही है कि अधिकतर भारतियों को टीका रख चुका है लेगिन हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि टीका हमें संक्रमर से नहीं बचाता है। संक्रमन मौत का कारण ना भी हो तब भी विवव आपको कहीं महीनों तक बिमार कर सकता है। उन्होंने कहा कि हम सभी कोविट के लंबे समय तक रहने वाले प्रभाव की बारे में जानते हैं इसलिए सर्वोत्तम यहीं होगा कि संक्रमर से बचा जाए। अब तक विज्ञान ने ये साबित किया है कि संक्रमर से बचने का सबसे अच्छा तरीका है मास्क लगाना। हुआ हुआ हुआ